Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और Bank of Baroda का आपको पता है अभी एक अलग ही सिस्टम चल रहा है। उनको रिक्रूटमेंट तो काफ़ी ऑफिसर्स का करना है, लेकिन उन्होंने आईबीपीएस का रास्ता छोड़ दिया है। Now they are recruiting on their own, ठीक है, और वो भी एक्सपीरियंस लोग ले रहे हैं। थोड़ा फ्रेशर्स के लिए भी है, लेकिन ये वीडियो देख लीजिए, आपको इसमें मैं दो लेसन देने वाला हूँ, ठीक है। वो लेसन आपको काफ़ी आपके करियर में काम में आने वाले हैं। ये Specialist Officer है, यहाँ पर फ्रेशर्स के लिए भी है, लेकिन यहाँ पर बहुत कम वैकेंसी फ्रेशर्स के लिए। और अगर आप फ्रेशर है तो आपको क्या करना है जिससे आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा, वो भी मैं बताऊंगा। और यहाँ पर मोस्टली एक्सपीरियंस लोगों के लिए ज़्यादा वैकेंसी है और ये टोटल 157 यहाँ पर पोस्ट है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये एडवर्टाइजमेंट मैंने आज न्यूज़ टाइम्स ऑफ इंडिया में देखा, 28 अप्रैल यहाँ पर डेट दिया हुआ है, जो आज का डेट है। यहाँ पर क्या है ना, कुछ फ्रेश रिक्रूटमेंट है, कुछ प्रीवियस वाला उन्होंने कुछ एलिजिबिलिटी कंडीशन चेंज किया है। तो ये ऐसा नोटिफिकेशन है, जब मैंने वेबसाइट पे गया तो मुझे क्या दिखा वो आपको मैं नेक्स्ट स्लाइड पे दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये है वेबसाइट पे कुछ कंडीशन यहाँ पर उन्होंने मॉडिफाई किया है। Relationship manager scale 3 scale 4 में, credit analyst scale 2 scale 3 में, forex acquisition relationship manager scale 2 scale 3 में है। बाकी कैटेगरी वाइज यहाँ पर कैसी वैकेंसीज है ये यहाँ पे दिया है। जैसे कैटेगरी वाइज वैकेंसी दी, इसका मतलब क्या है कि ये गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है, ये गवर्नमेंट जॉब है, रेगुलर बेसिस पे है। जैसे आपने देखा होगा आईडीबीआई अभी वैसे टेक्निकली प्राइवेट है, लेकिन वहाँ पे भी रिजर्वेशन है, इसका मतलब उसका जो स्टेटस है अभी भी गवर्नमेंट जैसा ही है, ठीक है। अभी ये प्राइवेट नहीं हुआ है, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये आईबीपीएस के थ्रू रिक्रूटमेंट क्यों नहीं कर रहा है। तो आप आरटीआई डाल के पूछ सकते हैं, मुझे पता नहीं वो जवाब देंगे या नहीं देंगे। तो यहाँ पर ये अलग अलग पोस्ट है। तो यहाँ पर ये जो ये जो है ना, ये वाला, ये क्रेडिट एनालिस्ट स्केल 2 वाला, यहाँ पर graduation in any discipline and CA. Generally क्या है ना, क्रेडिट एनालिस्ट के लिए एमबीए फाइनेंस भी चलता है बहुत जगह पे, उसके बाद सीएफए, एफआरएम भी चलता है, लेकिन यहाँ पे उन्होंने सिर्फ सीए मांगा है। और जिसके पास प्रेफरेंस है उसको मतलब प्रेफरेंस दिया जाएगा जिनके पास वर्क एक्सपीरियंस है। और बाकी ये जो है यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस लगेगा। तो अभी यहाँ पर आपको क्या करना है, देखो क्या है ना, स्टूडेंट्स नोटिफिकेशन देखते हैं, फिर वहाँ पर देखने के बाद उनको पता चलता है कि यार मैं तो एलिजिबल नहीं हूँ, फिर फ्रस्ट्रेशन बढ़ जाता है। आप भी ये एक्सपीरियंस कर रहे होंगे। तो इसलिए फिर मैं स्टूडेंट्स को क्या सजेस्ट करता हूँ, जैसे ही आपका ग्रेजुएशन हो जाए तो आप ना, अगर आप उस एज ग्रुप में हैं जैसे 20, 23, 24, 25 के, तो आप भी ये कीजिए, या आपके कोई पहचान के तो उनको भी बताइए कि यार आप ना जल्द से जल्द कोई भी प्राइवेट जॉब ले लीजिए, प्राइवेट बैंक का जॉब लीजिए, आपको वहाँ पर लाइफ टाइम नहीं रहना है, बस 2 3 4 साल का एक्सपीरियंस लेना है। और फिर ऐसी बहुत सारी वैकेंसी आती है, जितनी रेगुलर आती है ना उसके बराबर वैकेंसी आती है, बहुत सारी आती है जहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस चाहिए। अभी मुझे पता है कितने मेरे स्टूडेंट्स थे, मैंने उनको बोला कि येस बैंक ज्वाइन करो, आईसीआईसीआई करो, एचडीएफसी करो, कोई भी प्राइवेट बैंक जॉब करो, और अभी वो एसबीआई सीबीओ में है। मतलब वहाँ पे क्या हो जाता है ना, एक्सपीरियंस कंपटीशन बहुत कम हो जाती है, क्योंकि I B P S P O में या S B I P O में अगर आपको जाना है तो बहुत कंपटीशन, लाखों लोग कम्पीट करते हैं। लेकिन आपको पता है bank of Maharashtra regular recruit करता है, Bank of Baroda है, एस बी आई है, जहाँ पर आपको एक साल, दो साल, तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए, वहाँ से प्राइवेट में ले लो, कंपटीशन बहुत कम हो जाता है, वन टेंथ कंपटीशन हो जाता है, फिर यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। तो आप ऐसे मत करो कि बस प्रिपरेशन करते जा रहे करते जा रहे, दो तीन चार पाँच। मैंने एक बार सर्वे किया था तो लोग आठ आठ साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो आपको दो एडवाइस है, एक तो आप एम बी ए कर लीजिए, ठीक है, इग्नू से कीजिए, ठीक है, इग्नू से एम बी ए कीजिए, घर बैठ के कर सकते हैं ऑनलाइन। और सेकंड है, कहीं पे भी प्राइवेट जॉब ज्वाइन कर लीजिए if you are not getting government job directly. Private job करने से आपका एक्सपीरियंस हो जाएगा, फिर आप ऐसे जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे, S B I C B O के लिए कर पाएंगे, आर आर बी में भी एक्सपीरियंस एक दो तीन साल का होगा तो आप स्केल टू स्केल थ्री में जा सकते हैं, ठीक है। तो ये दो आपको डेफिनेटली करना ही करना है। अभी और एक तीसरा एडवाइस मैं आपको आगे दूंगा, ठीक है। ये देखो सैलरी देखो, स्केल टू की सैलरी 1.6 लैक्स पर मंथ और बाकी आगे 2.3 लैक्स पर मंथ यहाँ पे दिया हुआ। तो आप सिर्फ और सिर्फ मतलब घर पे बैठ के पढ़ाई मत करो, जॉब ले लो, पहले एक दो साल फुल प्रिपरेशन कर लो, एक साल या दो साल फिर फुल प्रिपरेशन, 24 घंटे जितना मिलता है, उसके बाद प्राइवेट बैंक जॉब करो एंड फिर साइमल्टेनियसली एग्जाम देते रहो इस तरीके से, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, आपका एक्सपीरियंस बन जाएगा। फिर ऐसी वैकेंसी यहाँ पर बहुत कम लोग अप्लाई करते हैं, वहाँ पर कंपटीशन कम हो जाएगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मैंने ऐसे हज़ारों लोग देखे हैं, मैंने स्टूडेंट्स को ऐसी एडवाइस की है, आप भी एडवाइस मान लीजिए या फिर आपके कोई पहचान के हैं उनको भी बता दीजिए। अभी आगे की एडवाइस क्या है, देखो अभी RBI Grade B का रिक्रूटमेंट आ गया। अभी जो Bank of Baroda है उसके लिए आप में से बहुत सारे लोग एलिजिबल नहीं होंगे, लेकिन यहाँ पे तो एलिजिबल है। ये हाईएस्ट पेइंग गवर्नमेंट जॉब है, RBI Grade B का हाईएस्ट पेइंग गवर्नमेंट जॉब है। आपको 60% चाहिए एग्रीगेट और कोई वर्क एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं, बीए बीकॉम बीएससी कोई भी दे सकता है, ठीक है। लेकिन फिर हम क्या करें, ये एग्जाम डिफिकल्ट है, तो फिर कहीं पे भी जाओ यूपीएससी इतना पढ़ाई होता नहीं, IRDA है वो पढ़ना नहीं, मतलब करना क्या है फिर आपको, मतलब जो रिक्रूटमेंट आ रही है जहाँ पर आप एलिजिबल नहीं है, आपको बुरा लग रहा है, आप वहाँ पे कुछ कुछ कहेंगे उनको। और जहाँ पर वैकेंसी आ रही है फिर यार ये तो बहुत डिफिकल्ट एग्जाम है, यहाँ पे तो 10 ही वैकेंसी है, यहाँ पे 20 ही वैकेंसी है, ऐसा सब अगर जाने देंगे तो फिर कितना मुश्किल हो जाएगा। यूपीएससी में भी वैकेंसी आती है, एसएससी में वैकेंसी आती है, रेलवे में आती है, लेकिन हमारे पास कुछ ना कुछ रीज़न है उसको ना करने के लिए। ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। If you are preparing for RBI Grade B, ठीक है, तो एक हमारा बहुत अच्छा प्लान है 90 डेज़ का, ये देख लीजिए, इसी चैनल पे ये वीडियो है, आपको मिल जाएगा। 222 वैकेंसी है। अगर आपने इकोनॉमिक्स में पीजी किया है तो ये वैकेंसी है, आपने स्टैटिस्टिक्स में पीजी किया तो ये वैकेंसी है, ठीक है। और अगर आपको नहीं करना है तो किसी आपके पहचान वाले को भी बता दीजिए, उसी का भला हो जाएगा। अभी IRD की वैकेंसी है, यहाँ पे 45 है, यहाँ पर भी सारे ग्रेजुएट्स एलिजिबल है। आप में से जितनों को 60% है ग्रेजुएशन, कोई भी ग्रेजुएशन किया आपने तो आप, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज ये स्पेशलाइज में ना कुछ ना कुछ जैसे इंजीनियरिंग कंपलसरी होता है, जैसे सेबी में है या पीजी लगता है, तो यहाँ पर आप सब लोग एलिजिबल है। लेकिन होता क्या है फिर वैकेंसी कम है, कहीं पे आप एलिजिबल नहीं है, कहाँ पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, कहीं पे मुझे पढ़ाई नहीं करनी है, तो ऐसा बोल के ना लोग हर साल बीस बीस पच्चीस पच्चीस रिक्रूटमेंट के नोटिफिकेशन जा रहे हैं। मतलब ऐसे कैसे होगा, आपको कहीं ना कहीं तो भी ट्राई तो करना ही पड़ेगा। यहाँ पे देखो 45 वैकेंसी है ना, इसके लिए बहुत अच्छा प्लान है, आप ये देख लीजिए। 45 वैकेंसी है, इसका मतलब 45 लोगों को उनको लेना ही लेना है। तो जो यहाँ पर सबसे पहले खुद पे बिलीव करेंगे यार मेरा हो सकता है, कुछ ना कुछ यहाँ पे सीरियसली प्रिपरेशन करेंगे, उस डायरेक्शन में जाएंगे, कहीं से कोर्स लगाएंगे। देखो मैं यहाँ पर कोर्स कौन सा भी ले लो, मैं बिल्कुल नहीं कहता मेरा ले लो, नहीं तो लोगों को लगेगा नहीं यार आपका तो बिजनेस आप बोलेंगे बोले, अरे कहीं से भी ले लो, लेकिन प्रिपरेशन करो और यहाँ पे जाओ एग्जाम में, ठीक है। एटलीस्ट आपको पता तो चलेगा। I F S C का देखो 20 रिक्रूटमेंट आया है, लेकिन 17,000 लोगों ने फॉर्म भरा है, 20 लोगों का तो सिलेक्शन होने वाला है किसी ना किसी, और किसी को भी पता नहीं यार मेरा होगा कि नहीं होगा, तो वो होप पे ही चलती है ना। आपको पता है हमारी दुनिया होप पे ही चलती है, यार मेरा कुछ ना कुछ होगा। अगर आप बैठे रहेंगे तो सक्सेस होने की पॉसिबिलिटी कितनी है, ज़ीरो है। अगर आप तैयारी करेंगे तो कुछ ना कुछ होगा। मैंने देखा है बहुत सारे स्टूडेंट देखा, आप सक्सेस स्टोरी देखिए, चार चार फिफ्थ अटेम्प्ट में सिक्स अटेम्प्ट में लोगों का सिलेक्शन हुआ। लगे रहना है हमें, अदरवाइज ऐसी नोटिफिकेशन आती रहेंगी और फिर वो जाती रहेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको ये थर्ड एडवाइस थी। थर्ड एडवाइस क्या है, अप्लाई कीजिए जहाँ पर आप एलिजिबल हैं, ठीक है, और अगर आपको आपके फाइनेंसेस वहाँ पे अलाउ करते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपको लगता है कि यार मुझे यहाँ पे ट्राई करना चाहिए, लेकिन पढ़ाई तो करनी पड़ेगी और आप करते रहेंगे ना तो कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। जैसे RBI के जो प्रिपरेशन करते हैं ना, मैं आपको एक, एक, एक फैक्ट बताता हूँ यहाँ पे RBI का कैसे होता है। देखो ये जो पिरामिड है ना, पिरामिड, यहाँ पे सबसे ऊपर RBI का एग्जाम है, ठीक है, RBI का एग्जाम है। ये मैं मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि कैसे, जैसे, अ, मैं पहले लोगों को गाइड करता था तो नियर अबाउट मेरे यहाँ पे हज़ार स्टूडेंट होते थे, हज़ार, ठीक है, थाउजेंड स्टूडेंट्स। इसमें से यहाँ पर ना पचास स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होता था, फिफ्टी स्टूडेंट्स का, थाउजेंड में से फिफ्टी स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होता था, पाँच परसेंट पकड़ लीजिए। उसके बाद बाकी जो स्टूडेंट हैं, किसी का बीस पच्चीस लोगों का RBI में हुआ, ठीक है, RBI में हुआ, कुछ लोगों का सेबी में हो गया, कुछ लोगों का IRDA में, उस टाइम पे IRDA में भी वैकेंसी आती थी, मैंने 2016-17 में भी लोगों को गाइड किया था, IRDA है, फिर उसके बाद एनएचबी है, उसके बाद एग्जिम बैंक है, ठीक है, उसके बाद आपका एसबीआई पीओ है, आईबीपीएस पीओ है, उसके बाद एसबीआई क्लर्क है, RBI असिस्टेंट है, नाबार्ड असिस्टेंट है। तो इसमें से फाइनली फाइनली लेके नियर अबाउट सिर्फ 200 लोग फाइनल रहते थे, 800 लोगों का कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाता था।
ठीक है, क्योंकि जब आप टॉप लेवल का एग्जाम प्रिपरेशन करेंगे ना तो उस लैडर में कहीं ना कहीं आपका हो जाएगा। तो ये है, तो आप कभी भी हाईएस्ट लेवल के जो एग्जाम है उसका प्रिपरेशन कीजिए, क्योंकि आप सिर्फ RBI, जैसे मान लीजिए एसबीआई क्लर्क, अगर आप सिर्फ एसबीआई क्लर्क का प्रिपरेशन करेंगे ना तो उसमें नहीं होगा। जो एसबीआई पीओ का करता है उसका एसबीआई पीओ में होगा या नहीं होगा, या फिर RBI असिस्टेंट में होगा, या फिर आरआरबी पीओ में होगा, आरआरबी क्लर्क में होगा, कहीं ना कहीं होगा। तो इसलिए हाईएस्ट लेवल का एम आपको रखना है। तो यहाँ पर ये जो वीडियो है इसमें तीन एडवाइसेस है। एक तो सबसे पहले एमबीए कर लीजिए, ठीक है, डिस्टेंस वाला कर लीजिए, डिस्टेंस वाला ज़्यादा फीस भी नहीं है, आप घर बैठ के कर सकते हैं। सेकंड, आप प्राइवेट जॉब में अप्लाई कीजिए, जो एक्सपीरियंस के बेसिस पे फिर आप बाकी गवर्नमेंट जॉब का अप्लाई कर पाएंगे। और तीसरा है, ऐसी छोटी-छोटी रिक्रूटमेंट बहुत सारी आती है साल में, उसको निगलेक्ट मत कीजिए, ठीक है। और ये वीडियो जो आपके जो फ्रेंड्स हैं जहाँ पे आपको लगता है वो एलिजिबल है उनको भेज दीजिए, या बाकी नॉर्मल स्टूडेंट्स को भी भेज सकते हैं, क्योंकि ये जो एडवाइस है ना, मैं बहुत लोगों का कंसल्टिंग करता हूँ प्राइवेटली, तो उनको मैं ये बताता हूँ, ठीक है। तो ये जिस जिन्होंने फॉलो किया है मुझे पता है वो आज एसबीआई जैसे ऑर्गेनाइजेशन में, Bank of Baroda जैसे ऑर्गेनाइजेशन में, बैंक ऑफ महाराष्ट्र में गवर्नमेंट जॉब पे लग गए। अदरवाइज नॉर्मल कंपटीशन से जाके जहाँ लाखों लोगों से कंपटीशन करना पड़ता है, ये जहाँ पे एक्सपीरियंस बेस होती है वहाँ पे कुछ हज़ारों में एप्लीकेशन आते हैं। तो ये अच्छे से आ, मतलब इंटरनलाइज कर लीजिए और इसका application. Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.